स्वागत है जी आप सभी का इस यूट्यूब चैनल TechBhati पे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी प्रिंटर से pan card या aadhar card या किसी भी डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी अच्छे से किस तरीके से कर सकते हैं, उसकी जानकारी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। चलो जी वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। तो प्रिंटर हमने ऑन कर लिया है, उसके बाद इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं। और जैसे ये pan card है, pan card का मैं फ़ोटोकॉपी निकालना चाहता हूँ तो यहाँ पे इस तरीके से इसको रख देता हूँ मैं, ठीक है। तो जो मिड सेक्शन है इसका यहाँ पे हमने इस तरीके से रख दिया है। उसके बाद इसको थोड़ा और उधर कर लेते हैं और यहाँ से इसको बंद कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से अगर हमको ब्लैक एंड वाइट photocopy करनी है तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे, कलर photocopy करनी है तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे मेरे को ब्लैक एंड वाइट photocopy करनी है तो यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक बार मैंने क्लिक किया है तो जीरो वन आ रहा है, तो एक photocopy इसकी निकल जाएगी। तो अब ये प्रोसेसिंग चल रही है, तो वेट कर लेते हैं थोड़ा। उसके बाद इसका जो बैक पोर्शन है pan card का, उसका photocopy का भी मैं आपको बताने वाला हूँ। एक ही पेज में फ्रंट पेज पे ही आ जाएगा, ऊपर नीचे pan card का फ्रंट और बैक दोनों आ जाएगा। तो जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ इस तरीके से आप किसी भी डॉक्यूमेंट की photocopy आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरीके से प्रिंट होके आ गया है। अब हम इसको इसी तरीके से यहाँ पे लगा देते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो बैक पोर्शन है, बैक पोर्शन भी इसका हमको इस पे निकालना है। तो इस तरीके से हमने लगा दिया है और यहाँ पे इस तरीके से हम इसको यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है जी। इस तरीके से यहाँ पे हमने ये रख लिया है और इसको क्लोज कर देते हैं। और यहाँ पे यहाँ पे एक और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैंने स्टार्टिंग में यहाँ पे इस तरीके से रखा था, ठीक है। उसके बाद इसी सीक्वेंस में नीचे की तरफ यहाँ पे आप रखिएगा, ठीक है। थोड़ा सा इस नीचे स्पेस होना चाहिए ताकि अच्छे से ये photocopy इसकी हो जाए। इसी तरीके से जो भी आप डॉक्यूमेंट रखना चाहते हो तो इस सेक्शन में आप रख सकते हो। अगर ए फोर साइज है तो वो यहाँ से यहाँ तक आप रख सकते हो, उसको इस सेक्शन में आना चाहिए। ये जो ग्लास वाला सेक्शन है इसमें आना चाहिए, ठीक है। तो जैसे अगर आधार का निकाल रहे हो तो इसी तरीके से आप निकाल सकते हो, या अदर डॉक्यूमेंट का जिसका भी निकाल रहे हो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। पहले मैंने यहाँ पे ये रखा था फ्रंट सेक्शन pan card का, उसके बाद यहीं पे नीचे की तरफ यहाँ पे ही जो बैक सेक्शन है pan card का उसको यहाँ पे रख देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे क्लोज इसको कर लेता हूँ। और ब्लैक एंड वाइट कॉपी जैसे मेरे को चाहिए तो यहाँ पे एक बार क्लिक कर लेते हैं। तो अब ये प्रोसेसिंग हो रहा है। अब ये इस तरीके से फ़ोटोकॉपी निकल के आ गई है। अब आप देख सकते हो जो फ्रंट पेज है और जो बैक पेज है तो एक सीक्वेंस में ही आया है और ये प्रॉपर फ़ोटोकॉपी इसकी हुई है। तो इस तरीके से आप भी फ़ोटोकॉपी कर सकते हो। ठीक है जी, ये तरीका है पूरा। तो स्टार्टिंग में जैसे हमने यहाँ पे रखा था जो फ्रंट सेक्शन है, ठीक है, फ्रंट वाला जो सेक्शन है इसका pan card का, उसके बाद बैक वाला भी नीचे की तरफ यहीं पे इस तरीके से रखिएगा आप, ठीक है, ताकि अच्छे से ये सीक्वेंस में प्रिंट होके आए। तो यहाँ पे जैसे आ, जैसे pan card जितना जो भी जिस जैसे pan card का जितना साइज़ है इतने साइज़ का जो भी डॉक्यूमेंट है आपका, तो उसको कोशिश कीजिएगा यहाँ से यहाँ तक ही रखने का, क्योंकि ज़्यादा नीचे आप ले जाओगे तो अच्छे से प्रिंट होके वो नहीं आएगा, हो सकता है कुछ पोर्शन उसका प्रिंट ना हो, तो इसलिए थोड़ा नीचे का जो सेक्शन है उसको थोड़ा छोड़ दीजिएगा, बाकी यहाँ पे इस तरीके से आप रख सकते हो। तो ये पूरी जानकारी है जी। तो उम्मीद है वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाकी जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से सब्सक्राइब को कर दीजिएगा। फ़ायदा इसका ये होगा जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।